हेलो फ्रेंड्स, welcome back. दोस्तों बात करेंगे shiba Inu coin और shibarium से जुड़ी कुछ बड़ी और लेटेस्ट अपडेट्स की। साथ ही जिस प्रकार की एक्सपेक्टेशन थी कि यहाँ पर shibarium एक बड़ा माइलस्टोन कंप्लीट कर सकता है थर्टी फर्स्ट दिसंबर से पहले, और वहाँ पर वो कंप्लीट हो चुका है। मतलब हम यहाँ पर ट्रांजेक्शन्स की बात कर रहे हैं जो लगातार स्पीडली ग्रो करते हुए नजर आ रहे हैं, और shibarium ने यहाँ पर 200 मिलियन ट्रांजेक्शन को भी सरपास कर दिया है। अगर हम यहाँ पर टोटल ट्रांजेक्शन की बात करें आज के समय में, मतलब यहाँ पर ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ दिसंबर की बात करें, अभी भी यहाँ पर थर्टी फर्स्ट को टाइम है और लगभग यहाँ पर पाँच दिन बाकी है, जिसमें हम ये आंकड़ा जो है अगर हम एवरेजन देखें जिस प्रकार से अभी देखने को मिल रहा है सेवन मिलियन पर डे के ट्रांजेक्शन यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं, तो ऑलमोस्ट यहाँ पर 200 से भी ज़्यादा अभी हो चुका है। लगभग यहाँ पर 235 मिलियन के आसपास जो ट्रांजेक्शन है वो यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं थर्टी फर्स्ट दिसंबर के आसपास। अगर हम अभी की बात करें जो यहाँ पर ट्रांजेक्शन है टोटल वो 200 मिलियन के ऊपर हो चुके हैं। साथ ही वॉलेट एड्रेस लगभग यहाँ पर 1.3 मिलियन के ऊपर पहुँच चुका है, ये भी आंकड़ा। साथ ही टोटल ब्लॉक्स की अगर हम बात करें 2.3 मिलियन के ऊपर ये पहुंच चुका है। जितना ज़्यादा ट्रांजेक्शन होगा उतना ही ज़्यादा यहाँ पर बोन जो है वो यूज़ होने वाला है। बोन को as a gas fees use किया जा रहा है और बोन के ट्रांसफर बढ़ेंगे, जिससे यहाँ पर shiba Inu coin को परचेज भी किया जाएगा और उसके थ्रू यहाँ पर बर्निंग भी होगी। मतलब हम यहाँ पर फिफ्थ बर्निंग जिसकी एक्सपेक्टेशन लगाकर रखे हुए हैं वो हमें यहाँ पर देखने को मिल सकती है और वो थर्टी फर्स्ट दिसंबर से पहले भी हो सकता है। साथ ही यहाँ पर बोन की अगर हम बात करें तो टोटल shibarium पर ट्रांसफर देखने को मिल रहे हैं, उसमें बोन का जो ट्रांसफर है वो वन मिलियन ट्रांजेक्शन को भी क्रॉस कर चुका है। एक बड़ी कम्युनिटी यहाँ पर ये गेन कर चुका है, एक बड़ा माइलस्टोन यहाँ पर इसने हिट किया हुआ है। अगर आप यहाँ पर shibarium के स्टेट्स को देखेंगे तो ये आंकड़े आपको देखने को मिलेंगे बोन के, जहाँ पर बोन का जो टोटल ट्रांसफर देखने को मिल रहा है वो 1.041 मिलियन है। यहाँ पर अगर हम बोन की बात करें, बोन का क्या कुछ इंपैक्ट देखने को मिल रहा है, बोन क्यों यहाँ पर इंपॉर्टेंट हो रहा है, क्योंकि ज़्यादातर यहाँ पर जो भी shibarium पर ट्रांजेक्शन हो रहे हैं उसके थ्रू यहाँ पर बोन को as a gas fees use किया जा रहा है और जितना ज़्यादा shibarium का यहाँ पर यूज केस बढ़ेगा उतना ही ज़्यादा ट्रांसफर यहाँ पर बोन का देखने को मिलेगा और उससे यहाँ पर इंपैक्ट जो है वो बोन के प्राइस पर भी और साथ ही shiba Inu coin के प्राइस पर भी देखने को मिल सकता है, जो अभी यहाँ पर देखने को नहीं मिल रहा है, लेकिन उम्मीद है कि यहाँ पर इस पर भी इंपैक्ट जो है वो देखने को मिलेगा। साथ ही अगर हम यहाँ पर बर्निंग की बात करें, जिस प्रकार से दिसंबर का मंथ अभी तक जा रहा है, बर्निंग एक अच्छे खासे अमाउंट में अभी तक हो चुकी है। अगर हम shibarium की बात करें, shibarium के थ्रू ऑलमोस्ट यहाँ पर 34 बिलियन टोकन्स को बर्न कर दिया गया है। साथ ही अगर हम लास्ट 24 आवर्स में देखें लगभग 131 मिलियन टोकन है जिन्हें यहाँ पर कम्युनिटी ने बर्न किया है। shibarium के थ्रू ये बर्निंग नहीं हुई है, लगभग यहाँ पर 1812% का स्पाइक देखने को मिला हुआ है। इससे पहले यहाँ पर shibarium ने जो बर्न किया हुआ है एक बड़ा अमाउंट अभी तक लगभग चार बार shibarium के थ्रू यहाँ पर shiba Inu coin burn हो चुके हैं और पांचवी बार हम उम्मीद कर रहे हैं और उसका भी यहाँ पर हम इम्पेक्ट जो है वो प्राइस पर देख सकते हैं। ऐसी भी एक्सपेक्टेशन है जो अभी तक देखने को नहीं मिला हुआ है, क्योंकि लगातार यहाँ पर बर्निंग हो रही है। लेकिन प्राइस की अगर हम बात करें, प्राइस यहाँ पर अभी भी जिस लेवल पर बना हुआ है zero point double zero double zero one के लेवल को इसने अभी होल्ड करके रखा हुआ है डॉलर में। और जिस प्रकार से मूवमेंट यहाँ पर देखने को मिल रही है काफ़ी सारे कॉइन्स में, हम उम्मीद कर रहे हैं कि यहाँ पर शिबा का जो प्राइस है उसमें भी मूवमेंट देखने को मिले, क्योंकि वेल्स के भी बड़े ट्रांसफर्स यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। वेल्स भी यहाँ पर अगर हम बाइनेंस की बात करें या फिर अदर वॉलेट्स की बात करें, एक्सचेंज की बात करें, तो वहाँ से विड्रॉल कर रहे हैं एक बड़ा अमाउंट और उसे यहाँ पर प्राइवेट वॉलेट में ट्रांसफर कर रहे हैं। जिस प्रकार से उम्मीद ये भी है कि वहाँ पर वो जो ट्रांसफर हो रहा है वो लॉन्ग टर्म बेसिस के लिए हो रहा है, लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव के हिसाब से हो रहा है, जो वहाँ पर वो होल्ड करना चाहते हैं। और यहाँ पर आप इसका चार्ट देख सकते हैं। लास्ट अगर हम बात करें वन मंथ की, तो वन मंथ में यहाँ पर इसी लेवल पर ये लगातार एक्यूमुलेट हो रहा है। डबल वन से लगाकर लगभग यहाँ पर इसका जो प्राइस है वो एट थ्री के लेवल तक गया हुआ है। मतलब यहाँ पर हम वन मंथ की बात कर रहे हैं, वन मंथ में अच्छा खासा मूवमेंट देखने को मिला हुआ है, लगभग थर्टी परसेंट तक इंक्रीज हुआ है लास्ट सेवन डेज में। अगर हम प्राइस की बात करें तो यहाँ पर ये वन वन के लेवल से लगातार वन जीरो के लेवल के बीच में बना हुआ है। मतलब लास्ट सेवन डेज को अगर हम देखें तो यहाँ पर इसने इस लेवल को एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट अभी तक बना लिया है। वन ईयर की बात करें तो वन ईयर में भी जो यहाँ पर वन मंथ में इंक्रीज देखने को मिला है वो ही वन ईयर में देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर अगर हम रेजिस्टेंस की बात करें, वन फोर का एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है, लेकिन उससे पहले डबल वन का रेजिस्टेंस है, जो अगर यहाँ पर सपोर्ट बनता है तो पॉजिटिविटी यहाँ पर देखने को मिल सकती है। और अगर फिर से यहाँ से करेक्शन देखने को मिला तो फिर से प्राइस यहाँ पर वन जीरो के लेवल पर जाता हुआ नजर आएगा। अगर हम मार्केट कैप की बात करें, सिक्स पॉइंट थ्री बिलियन डॉलर यहाँ पर अभी देखने को मिल रहा है। साथ ही वॉल्यूम यहाँ पर 187 मिलियन डॉलर के आसपास है। काफी सारे कॉइन्स यहाँ पर पंप कर रहे हैं, लेकिन अभी तक शिबा में मूवमेंट देखने को नहीं मिला है। जिस प्रकार की कम्युनिटी यहाँ पर उम्मीद लगाकर बैठी है, कम्युनिटी का ये फेवरेट कॉइन है, लेकिन प्राइस पर अभी तक कोई असर देखने को नहीं मिला हुआ है। यहाँ पर ये इस लेवल पर बना हुआ रहता है तो आपको इस पर फोकस जरूर करना चाहिए। साथ ही बोन टोकन पर भी आप नजर बनाकर रखें। दोस्तों और कोई भी अपडेट के लिए चैनल से जुड़ जाएं, साथ टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लें। Thank you.